गुद मारिंग फ्रेंज आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे हम भी अच्छे हैं और यह हम सुबह सुबह संडे के दिन निकल के हैं मुकुनपूर जो हमारे घर से थोड़े ही दूर में है जहांपर वेजिटेबल्स और नॉनवेज सब कुछ अबलेबल है वहां पर कु नॉनवेजास देखते हैं क्या बलता है तो चलिए हमारे साथ कि अबल करता है। और यहां पर देखिए कितने सारे वेजटेबल्स हैं और यह एक हाथ है और यहां पर सारे कुछ वेजटेबल्स जो मैंने कभी पहले देखा नहीं था वहां पर देखने को मिल जाता है मैंने यहां पर पालंका साग और गाजर यह थोड़ा थोड़ा लिया था और ड्रम स्टिक यह थोड़ा थोड़ा सब मैंने लिया था यहां से कर दोड़ा गाल पर बाव है तो यह देखिए फ्रेंट्स हम यहां से सबजी खरीद के मैं थोड़ा सा आगे जाओंगी जहां पे मुझे लोकी लेना था तो आगे के स्टॉल में मैं लोकी और यह पर्ष ले रही हूं तो वेचिटेबल्स तो मुझे बहुत पसेंद से ज्यादा ज्यादा मैं वेचिटेबल्स च्यादा पसंद है मुझे तो यहां पर आके बहुत अच्छा लगता है इतना सारा फ्रेश वेजटेबल्स और ग्रीन ग्रीन सब दिखता है तो मैं थोड़ा थोड़ा सब कुछ ले लेती हूं विकली वन्स बहुता है ड़न है तो यहां पे दिखिए फ्रेंड्स या पताने नहीं कौन सा पिश का एक पार्ट था जो इतना बढ़ा था मुझे तो समज भी नहीं आया जो पता नहीं किसने स्टार फिश किसने कुछ और बोला और यहां पे दीखिए पूरा फिश पानी में तैरते हुए यह भी फि और जैसे कि आपको पता है, मैं कोलक ता में हूँ एतलो ब्छाबी यहां भेषन भाषर मार्कटी मार्केट बहुत है तो आप देखिए यहां पर बहुत है कितने टाइप के फिश, प्राउंस, क्राब और प्तानी चाली सब है तो हमने खरीद लिया चोड़ा चोड़ा जो फिश होता है वो बहुत आख के लिए बहुत ही फाइदामन होता है तो वो हमेशा हम लोग जब भी नॉन्वेज खाते हैं वो लेते हैं और यहां पे हमको भूग लग गई थी तो हमने सुबह से कुछ ब्रेकफस्स नहीं किया था तो घर के पास एक अच्छा सा चोटा सा रेस्ट्रेंट है वहां पे हमने यह कचोड़ी और दई बड़ा खाया था थोड़ा थोड़ा और यहां हम घर पहुंच की जो चोटी मच्छी हमने नाया था उसको मैं मरनिट कर रही हूँ हल्दी नमाक और लाल मिरच में फिर उसके और थोड़ा सा उसके बाद मैं उसमें दूंगी राइस पाउडर और यह मैंने उसको मिला लिया है अब सिर्फ इसको फ्राय करना है और बस और कुछ मजाला नहीं बस इसको फ्राय करके रखना है अजा बस दूंगी बस और लाल मिला नहीं बस पाउड़ा सा उसको फाउडर कर दो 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 कर और यहां पर मैं अपनी sister-in-law से बात करें हूं फोन पर उन्होंने फोन किया था तो यहां पर मैं कुकिंग करते बात करें थी उन्होंने मेरे husband की number से फोन किया था तो वही हम लोग वही पर बात कर रहे थे और तो मैं husband में थोड़ा instruction दे रहे हैं कि ऐसे मचली बनाना है ऐसे करना है तो आप देखिए मैंने मचली बनाने के साथ साथ वहां पर जो हमने साग लाया था उसको मैं क्लीन कर रही हूं और फिर मैं उसके बाद उसको बनाऊंगी बनाऊंगी झाल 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 यहां पर हम लोगों ने छोटब मचली और उससे थोड़ा और थोड़ा सा बड़ा वाला मचली दो टाइब की मचली लाएते तो यहां अर तो यहां बड़ा वाला मचली को यहां भी मस्टर्ड पेस्ट दे के रहें उसको बना रहे उसको पहले और फिर तो यह प्र दें ए रहें रहें तो यह ठोड़ा सा खटा रहता है और बहु टेस्टी वहती है तो आप भी कभी सकते हैं कर सकते हैं, पैसे आपश पेस्ट, मछी द्राइत गजो भी सब्सपैन्ण आप में पेस्ट में चोटी में रिया ड्राय मेंगो को फुटी वेस्ट शूट !!! जो वेस्टन ओरिसा में मिलता है उसमें उसको थोड़ा सा डालके खटापन लाने के लिए और मैंने इसमें दो टमाचो भी दिये थे तो यह बहुत ही टेस्टी बना था आप ही ऐसे ट्राइ कर सकते हैं कर दो बहुत ही बाद कर सकते हैं तो यहां पर सबजी रेडी हो गया है तो सारा मेने खाना बना लिया था उस दिन तो अभी हम लोग सर्फ करेंगे खाना खाएंगे चलिए तो यह मैं साख कर रही हूँ और जो मैं क्लीन करके रखी तो बहुत जल्दी हो जाता है तो इसलिए मैंने लास्ट को किया और यह ऐसे ही गरम काने में सही रहता है पुरा फ्रेश तो लेट्स चलो अभी सर्फ करते हैं तो यह है खाना बैगन का भरता और यह एक डिश है ओड दही मिलाके तोड़ा सा जीरा और अद्रक देखे उसमें जोक लगाते हैं समर सेजन में और इसमें बहुत खाया जाता है और यह चोटी मचली का फ्राय यह साग और बैगन का फ्राय था और यह वह जो करी था मैंने मचली मस्टर्ड पेस्ट और राम स्टिक डाल के जो बना है प्लीज सबस्क्राइब कीजिए शेर कीजिए लाइक कीजिए अच्छा चाह कमेंट दीजिए ताकि मैं और अच्छे चे वीडियो आपके लिए बनाओ और अपने बारे में दिखा सको आपको तो प्लीज फ्रेंड सपोर्ट मी सब्सक्राइब एंड शेर और लाइक थें ध्युक्यू